नमस्कार दोस्तों तो दोस्तों कैसे हैं आप सब दोस्तों JNU के तरप से फरवरी 2023 में बहुत सारे नन टीचिंग पोस्ट के लिए बेकेंसी निकाला गया था और आपको हम भी बताए थे कि इसका अपलाई आप लोग जरूर करें तो जो दोस्तों लोग इसका अपलाई किये है दोस्तों वो 26 और 27 अपरील को होगा बस 10 से 11 दिन का अब टाइम है अभी आपका एडमिर कार्ड आया नहीं है लेकिन 2 से 3 दिन में आपका एडमिर कार्ड भी आ जाएगा ओके तो ये किस-किस पोस्ट के लिए अपलाई निकला था जिसका एडमिर कार्ड आया है तो आप लोग यहां पर देखें साप साप लिखाए कि आपका एक्जाम City और Admit Card बाद में जारी किया जाएगा तो आप लोग ये मान के रहें कि एक्जाम से one week पहले आपका admit card आ जाएगा तो आप लोग अच्छे से इसका preparation करें जो दोस्त लोग इसका apply किये थे आपका ये जो CBT exam होगा वो bilingual होगा Hindi और English दोनों में question रहेंगे और इसमें जो question पूछा जाएगा वो general awareness से, reasoning से, math से, computer से और language में Hindi और English रहेगा आप चाहें तो Hindi का question बना सकते हैं या फिर English का question ये आपके उपर depend करेगा आपका जब exam start होगा उससे पहले ये choose करने का option आएगा कि आप Hindi language का question बनाना चाहते हैं या फिर English language का question तो ये आपके उपर depend करेगा समझ मागे दोस्तों तो यही इसमें information था आप लोग अच्छे से देख लें ये total 23 post का exam date आ चुका है आप लोग देख लें कि आपका जिस post के लिए आप apply किये थे उसका exam date इसमें है या नहीं आप जिस post के लिए apply किये थे वो इस list में है या नह तो दोस्तों यही एक इसमें जानकारी थी आपको यदि ये जानकारी अच्छी लगी होगी तो वीडियो को लाइक कर दें और इस चैनल पे हिंदी का बहुत सारा वीडियो पहले से है आप लोग यदि देखना चाहते हैं तो देख सकते हैं KBS हिंदी करके playlist बना हुआ है अभी तक चैनल के साथ नहीं जूरे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें तो दोस्तों मिलते हैं अच्छा का सानी वीडियो लेकिए तब तक के लिए धाने मानमस्कार